श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन। गुरुदेव के भेद को जीव जाने नहीं। समवेत समादरणी सज्जन वृंद माताओं एवं बहनों, एक लड़की का विवाह हुआ, वह ससुराल गई। अड़ोस पड़ोस के लोग उसको देखने आए। क्रम क्रम से लोग देखकर लौटते थे। थोड़ी दूर पर एक बूढ़े बाबा बैठे थे। नववधु को देखकर जो लौटते, बूढ़े बाबा उनसे पूछते, कहो कैसी वधु आई है, देखने में कैसी है? छोटी बच्ची देखकर लौटती, वह कहती कि मेरी ही जैसी है। किशोरी देखकर लौटती तो उससे पूछने पर वह कहती मेरी ही जैसी है। युवती देखकर लौटती तो वह कहती मेरी जैसी है। कोई बूढ़ी देखकर लौटती तो उससे पूछने पर वह कहती कि मुझको न देखा न उसको देखा। सबकी बातों को सुनकर बूढ़े बाबा हैरान हो गए। वे सोचने लगे, नववधु आई है, वह बच्ची होगी, युवती होगी, वह बूढ़ी होगी, लेकिन बात क्या है कि जिससे पूछता हूँ वह अपनी जैसी बताती है। बूढ़े बाबा स्वयं देखने गए। उन्होंने देखा वास्तव में वह नववधु अतीव सुंदरी है। उसके चेहरे से आईने सदृश चमक निकलती थी, तो जो कोई देखने आते थे वे उस आईने में अपना ही रूप देखते थे। इसलिए बच्ची कहती मेरी जैसी, किशोरी कहती मेरी जैसी, युवती कहती मेरी जैसी और बूढ़ी कहती मुझको न देखा उसको देखा। उसी तरह आप लोगों ने जो मेरा अभिनंदन किया उसमें जितने सद्गुणों के वर्णन आए वे सभी सद्गुण आप लोगों के हैं। आप लोगों ने अपने अपने ही सद्गुणों को देखा है मुझमें, वे सद्गुण मुझमें कहाँ। स्वामी विवेकानंद जी महाराज विश्व धर्म सम्मेलन में गए हुए थे अमेरिका के शिकागो शहर में। विभिन्न देशों के धर्म प्रेमी वहां आए हुए थे। सभी धर्मों की पुस्तकें वहां सजाई गई थी ऊपर नीचे क्रम से। पाश्चात्य देशों के लोग यह समझते थे कि भारत आध्यात्म ज्ञान से हीन है। भारतवासियों को वे लोग ही दृष्टि से देखते थे, इसलिए उन्होंने जो पुस्तकें सजाई थी उसमें वेद को सबसे नीचे रखा था तथा ऊपर में अन्य ग्रंथों को। सबसे ऊपर में उन्होंने बाइबिल को रखा था। स्वामी विवेकानंद जी महाराज जब उस मंच पे पहुंचे और उन्होंने पुस्तक की सजावट देखी तो बात उनकी समझ में आ गई कि किस दृष्टि से धर्म ग्रंथों को इस तरह रखा गया है। चूँकि ये लोग वेद को हेय दृष्टि से देख रहे हैं, इसलिए इसको सबसे नीचे रखा है। उन लोगों की भावना इनको परख में आ गई, लेकिन उन्होंने कहा, धर्म ग्रंथों की सजावट देखकर मुझे प्रसन्नता हो रही है। जिस तरह की सजावट होनी चाहिए, उसी तरह से सजाई गई है। ग्रंथों की सजावट यह बतलाती है कि सभी धर्म ग्रंथ का मूल वेद है, क्योंकि वेद पर ही ये सारे धर्म ग्रंथ टिके हुए हैं। अगर वेद को नीचे से खिसका लें तो जितने धर्म ग्रंथ हैं, सभी ढन मना कर नीचे गिर जाएँगे। उसी तरह आप लोग तो नीचे बैठे हैं और मुझे ऊपर बिठाया है। आप लोगों के आधार पर मैं बैठा हूँ। अगर आप लोग हाथ हटा लेंगे तो मैं भी ढन मना कर नीचे गिर जाऊँगा। ऊपर बैठने से कोई बड़ा नहीं हो जाता। बड़े तो आप लोग हैं जो मुझे आश्रय दिए हुए हैं बैठने के लिए। यह संत मत का सत्संग है। इस संत मत के द्वारा ईश्वर भक्ति का प्रचार होता है। वह ईश्वर है क्या? इंद्रियातीत संत मत बतलाता है कि बिना उस ईश्वर का भजन किए जीवों का कल्याण नहीं है। प्राणियों का कल्याण ईश्वर भजन में है। ईश्वर की प्राप्ति अपने अंदर होगी। जैसे आईने के माध्यम से हम अपने चेहरे को देखते हैं, उसी प्रकार अंतर्ज्योति का सहारा लेकर परमात्मा को देखा जाता है। इसलिए संत मत को ईश्वर भक्ति में दिव्य ज्योति और दिव्य नाद को प्राप्त करने का आग्रह है, जिसके माध्यम से परम प्रभु की प्राप्ति होती है। मतलब यह है कि परमात्मा का अस्तित्व है। वे परम प्रभु परमात्मा थे और रहेंगे, वे होते नहीं हैं, रहते ही हैं। जो होता है वह बिगड़ता है, लेकिन परम प्रभु परमात्मा सतत रहते ही हैं। उनका साक्षात्कार अपने अंदर में होगा। इसके लिए अंत साधना की आवश्यकता है। वह अंत साधना मानस जप है, मानस ध्यान है, दृष्टि साधन है और नादानुसंधान है। इन चार साधनाओं के द्वारा हम प्रभु परमात्मा को प्राप्त कर सकते हैं। किंतु इसके बतलाने वाले सुयोग्य गुरु की आवश्यकता है, जो क्रियावान एवं शुद्धाचारी हो। बिना क्रियावान शुद्धाचारी गुरु के उस प्रभु को हम नहीं प्राप्त कर सकते हैं। संत मत में गुरु का सर्वोपरि स्थान है। हम सदग्रंथों का अध्ययन, मनन एवं अवलोकन करते हैं तो इसी निष्कर्ष पर पहुँचते हैं। खास देवघर में देवघर जिला संतमत सत्संग का वार्षिक अधिवेशन था। पटना के एक अच्छे विद्वान आए हुए थे उसका उद्घाटन करने के लिए। उनको हनुमान जी में बड़ी आस्था थी। अपने उद्घाटन भाषण में उन्होंने हनुमान जी की बड़ी महिमा गाई और कहा कि हम नित्य प्रति हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, आप लोग भी जो पढ़ना चाहें तो हाथ उठाएँ, मैं हनुमान चालीसा की एक एक प्रति दूँगा। कुछ प्रतियाँ वे अपने साथ ले गए थे। कुछ लोगों का प्रवचन हुआ। अंत में मेरी बारी आई। मैंने कहा, लोग इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि गोस्वामी तुलसीदास जी भगवान श्री राम के अनन्य भक्त थे। उन्होंने हनुमान जी के अतिरिक्त अन्य देवों की भी स्तुतियाँ की थी, की हैं। जिस तरह कोई एक साध्वी महिला जिस परिवार में रहती है, उसके सभी सदस्यों का यथोचित आदर सत्कार, सेवा, सम्मान आदि वह करती है, किंतु उसका एक निष्ठ सूत्र अपने पति से लगा रहता है। उसी तरह गोस्वामी जी मर्यादा सबको देते हैं, लेकिन अपना एक इष्ट बनाए हुए रहते हैं। चूँकि वे पढ़े लिखे विद्वान थे, इसलिए उनके कहने की जो कला है वह अद्भुत है। वे हनुमान चालीसा आरंभ कहाँ से करते हैं? श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार। सर्वोपरि स्थान किसको, किनको देते हैं? गुरुदेव को। दू, दूसरी पंक्ति में वे लिखते हैं, वर्णो रघुवर विमल यशु जो दायक फलचार। और तीसरी पंक्ति में लिखते हैं, बुद्धिहीन तनुजान के सुमरो पवन कुमार। अब समझिए, प्रथम स्थान किनका है, दूसरे में कौन है और तीसरे में कौन है। गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज के लिए कहा जाता है कि वे राम के भक्त थे, लेकिन वैचारिक दृष्टि से एक निष्ठ भक्त गुरु के थे। इसमें संदेह नहीं कि उन्होंने मर्यादा दो दी सबको। रामचरित मानस के आरंभ में है, बंदो गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि महामोह तम पुंज जासु वचन रवि करणी कर। हनुमान चालीसा में ही देखिए, जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नाई। अगर इनके इष्ट राम होते तो वे कहे होते, जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो रघुवर की नाई। किंतु ऐसा वे नहीं कहते हैं, वे हनुमान जी की स्तुति करते हैं और यह कहते हैं, बुद्धिहीन तनुजानी के सुमरो पवन कुमार, मैं बुद्धिहीन हूँ, आपका स्मरण करता हूँ, बल दीजिए, बुद्धि दीजिए, विवेक दीजिए। विचारणीय विषय है कि जब हमको बल, बुद्धि, विवेक कुछ नहीं है तो हमारा कल्याण किसमें है, तो यह भी हम नहीं जानते हैं। ऐसी परिस्थिति में तो ऐसा कहना चाहिए, था, जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो जो तुम्हें सुहाई। न तो यह भगवान राम की दुहाई देते हैं और न हनुमान जी की, बल्कि वे कहते हैं, जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नाई। गुरुदेव की कैसी कृपा होती है? गोस्वामी जी की दृष्टि किस ओर है? सो देखिए। इन बातों को सुनने के पश्चात उक्त विद्वान सज्जन ने कहा, हनुमान चालीसा तो मैं रोज पढ़ता हूँ, मुझे हनुमान चालीसा कंठस्थ भी है, लेकिन इस पंक्ति पर तो मेरा ध्यान ही नहीं गया था। गोस्वामी तुलसीदास जी स्वयं दोहावली में लिखते हैं, राम नाम कलि काम तरु, राम भगति सुर धेनु, सकल सुमंगल मूल जग, गुरु पद पंकज रेणु। कलिकाल में राम नाम कल्प वृक्ष के समान है और राम की जो भक्ति है वह कामधेनु के समान। लोग समझते हैं कल्प वृक्ष मिल गया, कामधेनु मिल गई, अब क्या चाहिए? लेकिन गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कहते हैं, कल्प वृक्ष और कामधेनु को पाकर आंशिक मंगल होगा, लेकिन सकल सुमंगल नहीं होगा। अगर सकल सुमंगल चाहते हो तो गुरुपद पंकज रेणु। देखिए गोस्वामी तुलसीदास जी की दृष्टि किधर है। भगवान श्री राम जब लंका पर विजय प्राप्त कर रावण कुंभकर्ण को मारकर विभीषण को लंका का राज्य देकर और और सीता जी का उद्धार करके अयोध्या लौटे तो कौशल्या माता जी भगवान राम को अपनी गोद में बिठाकर प्यार से पूछती है, बेटा तुम्हारा शरीर तो कमल से भी अधिक सुकोमल है। रावण कुंभकर्ण आदि दुर्दांत राक्षसों का वध तुमने कैसे किया? इसके उत्तर में भगवान श्री राम कहते हैं, गुरु वशिष्ठ कुल पूज्य हमारे, इन्ह की कृपा धनुज रन मारे। माँ, मेरा कोई पराक्रम नहीं है, मैंने अपने बल से रावण आदि का वध नहीं किया है। गुरु की कृपा से ऐसा हुआ है। गुरु की कृपा कैसी होती है? संत कबीर साहब कहते हैं, गुरुदेव के भेद को जीव जाने नहीं, जीव तो अपनी बुद्धि ठाने, गुरुदेव तो जीव को काढ़ी भव सिंधु ते, फेरी ले सुख के सिंधु आने, बंद कर दृष्टि को फेरी अंदर करे, घट का पाठ गुरुदेव खोले, कहे कबीर तू देख संसार में, गुरुदेव समान कोई नहीं तोले। गुरु का स्थान कितना ऊंचा मानते हैं और कितना आदर देते हैं। गुरु नानक देव जी महाराज कहते हैं, गुरु की मूर्ति मन माही ध्यान ध्यानो, मन मही ध्यानो, गुरु के शब्दी मंत्र मनुमानो, गुरु के चरण हृदय ले धारव, गुरु पार ब्रह्म सदा नमस्कार। अज्ञ जीव जानता नहीं है कि गुरुदेव की कृपा कब और कैसे किस प्रकार होती है। एक कामिल फकीर थे, उनका एक शिष्य नवाब थे।
जो दूर शहर में रहते थे। फकीर ने अपने निकटवर्ती शिष्य को एक अनार देकर कहा कि जाकर यह अनार नवाब को दे देना, को देना और कहना कि इस अनार को वह खाएगा। शिष्य अनार लेकर पहुँचता है उस नवाब के पास। नवाब के साथ बहुत लोग बैठे हुए थे। उक्त शिष्य ने नवाब को अनार देते हुए कहा कि तुम्हारे मुर्शिद ने यह संदेश भेजा है तुम्हारे खाने के लिए, लोग खाओ। नवाब सोचते हैं कि गुरु महाराज का भेजा हुआ प्रसाद अनार है, उसको तुरंत तोड़कर उसके पाँच दाने उन्होंने अपने मुँह में डाले तो अनार इतना खट्टा था कि नवाब साहब को न तो थूकते बनता था और न निगलते ही। अगर थूकते हैं तो गुरु की प्रतिष्ठा में हीनता होती है। गुरु प्रसाद मर्यादा रखने के लिए किसी तरह निगल गए। जो शिष्य अनार लेकर गया था उसने कहा, और खाओ। पाँच दाने खाने में ही तो बेचारे का दम घुटने लगा था। यह कहता है, और खाओ। नवाब सोचते हैं कि ये गुरु महाराज के प्रधान शिष्य हैं, इनकी बात कैसे नहीं मानी जाए। तो पाँच दाने और मुँह में डालकर निगल गए और कहा, अच्छा पीछे खा लूँगा। इस पर उसने कहा, बस, अरे और खाओ। इतने लोग बैठे हुए थे, अब कैसे कहे कि नहीं खाऊँगा। उनकी प्रतिष्ठा की हीनता होती तो जबरदस्ती चार दाने और निगल गए और कहा, अच्छा पीछे खा लूँगा। वह शिष्य लौटकर चला आया गुरु महाराज के पास। गुरु महाराज ने पूछा, अनार नवाब को दिया? शिष्य ने उत्तर दिया, जी हाँ। मुर्शिद ने पूछा, समूचा अनार खाया? शिष्य ने उत्तर दिया, समूचा तो नहीं, किंतु पांच पांच और चार, कुल चौदह दाने खाए। फकीर ने कहा, मैं क्या करूँ, मैंने तो समूचा अनार भेजा था। अगर उसने समूचा अनार खाया होता तो जिंदगी भर उसकी नवाबी रहती, अब मात्र चौदह वर्ष उसकी नवाबी रहेगी। संत सदगुरु तो चाहते हैं कि जीव को सुख सिंधु में ले जाने के लिए, लेकिन शिष्य ही अपनी आत्मबुद्धि को विशेष मानकर चूक कर बैठता है। कबीर साहब ने कहा है, गुरु विचार क्या करे जो शिष्य माही चूक, भावे जो पर बोधिए बाँस बजाए फूंक। संत मत में गुरु का स्थान सर्वोपरि है। हमारे गुरुदेव जी थे, वे बड़े ऊँचे और महान संत थे। उन्होंने जिस ज्ञान का प्रचार किया, उन्होंने जो शिक्षा दीक्षा दी, वह बहुत ऊँची थी। उनको आत्मदृष्टि प्राप्त थी। आत्मदृष्टि से देखकर ही उन्होंने भजन भेद बताने की आज्ञा कुछ सज्जनों को दी।
उनके पास मीटर था, जिस मीटर से जांच कर उन्होंने दीक्षा देने का आदेश दिया। और आज वही संत मत है कि कितने तो अपने मन से दीक्षा देने लग गए हैं, कितने को किन्हीं से अधिकार मिला है दीक्षा देने का, लेकिन यह तरीका गलत है। गुरु महाराज ने जिन लोगों को आदेश दिया था दीक्षा देने का, वे ही सब ठीक हैं। इसके बाद जो कोई दीक्षा देते हैं या देने का आदेश देते हैं, बिल्कुल गलत है। श्रोताओं की ओर से श्री सदगुरु महाराज की जय ध्वनि। कटिहार कॉलेज के एक प्रोफेसर महेश्वर बाबू हैं। उन्होंने जिज्ञासा की गुरु महाराज से कि हुजूर, जितने व्यक्तियों को आपने भजन भेद देने का आदेश दिया है, क्या वे सभी भजन भेद देने योग्य हैं? गुरु महाराज बोले, मैं जिन लोगों को भजन भेद देने का अधिकार दिया है, लोग उनसे भजन भेद लेंगे। देखिए, जैसे पढ़ाई शुरू होती है, लोअर प्राइमरी से लेकर मैट्रिक, आईए, बीए, एमए तक की तक की पढ़ाई होती है। प्राइमरी से लेकर एमए तक जितने शिक्षक होते हैं, सबके सब शिक्षक ही होते हैं, लेकिन क्या सबकी योग्यता एक ही होती है? जिस योग्यता के जो होंगे वे उस गुरु के पास जाएंगे। जो कोई सज्जन अन्य दूसरे सत्संगी को भजन भेद देने का मौखिक या लिखित आदेश देते हैं, वे अनुचित करते हैं, और इस आधार पर जो दूसरे को भजन भेद देते हैं वे भी अनुचित करते हैं, क्योंकि यह अधिकार सिर्फ उन्हीं को होगा जो परम पूज्य गुरुदेव के उत्तराधिकारी होंगे। परम पूज्य गुरु महाराज का आदेश जिनको है, केवल वे भजन भेद दें। अगर गुरु महाराज का आदेश नहीं है, तब यदि वे भजन भेद देते हैं तो गलती करते हैं। जिन सज्जनों को गुरु महाराज ने अन्यों को भजन भेद देने की आज्ञा दी थी, तो भजन भेद बताने का आदेश देने के साथ ही गुरु महाराज ने यह कहने की कृपा की थी, मैं सभी जगह नहीं जा सकता हूँ, मेरा शरीर कमजोर हो गया है, इसलिए मैं भजन भेद देने का आदेश देता हूँ कि ये लोग भजन भेद देंगे। भजन भेद देने का आदेश है। अगर भजन भेद देने को कोई व्यापार या रोजगार बना लेंगे तो सीधे नरक में जाएंगे। जिनको गुरु महाराज ने आदेश दिया है उनके लिए तो यह बात है, और जिन्होंने अपने मन से व्यापार करना प्रारंभ कर दिया है उनकी क्या हालत होगी, उनको तो खुद समझना चाहिए कि यदि हम गुरु महाराज के आदेश का पालन करते हैं तो हम गुरुमुख हैं। अगर गुरु महाराज की अवहेलना करते हैं तो गुरुमुख नहीं है, मनमुख हैं।
संत मत पवित्र मत है, शुद्ध मत है। अगर हम शुद्ध आचरण से रहेंगे, सदाचार का हम पालन करते रहेंगे तो हमारा कल्याण होगा। अगर हम गुरु के आदेश का पालन नहीं करते हैं, मनमाना करते हैं तो हमारा अकल्याण होगा। अवश्य ही संसार में हम कुछ पैसे कमा लेंगे, हमारी कुछ प्रतिष्ठा हो जाएगी, यह बात दूसरी है, लेकिन परलोक में उनके लिए कोई स्थान नहीं है। हम सभी सत्संगियों को समझ बूझकर इस पर चलना चाहिए। समय अधिक हो गया है। स्वामी श्री रामानंद जी ने यह सत्संग मंदिर बनवाया है। बहुत अच्छा काम किया है इन्होंने। लोगों को इससे लाभ मिलेगा। सत्संग का आयोजन जिन महानुभावों ने किया है, उन सबों को मेरा शुभाशीर्वाद है। गुरु महाराज से उन लोगों के लिए शुभ उन्नतियाँ चाहता हूँ। परम पूज्य महर्षि संतसेवी परमहंसजी महाराज का यह प्रवचन बिहार प्रांत के तहत सहरसा जिला अंतर्गत Maharshi Mehi योगाश्रम सहरसा में दिनांक तेईस बाईस तीन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी के प्रातःकालीन सत्संग में हुआ था। शान्ति-संदेश अगस्त अंक 1993। श्री सदगुरु महाराज की जय।